अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. आप यहाँ पर ये पानी की टंकी देखिए, 300 लीटर वाली थी और अब ये प्लांटर बनी हुई है, जिसमें आप कोई भी प्लांट्स लगा सकते हैं, फ्रूट प्लांट्स, और वो अच्छे से ग्रो होंगे क्योंकि इसमें मिट्टी, कंपोस्ट वगैरह आप खूब ऐड कीजिए और लॉन्ग टाइम तक चलेंगे। तो हम आपको वीडियो क्लिप दिखा रहे हैं यहाँ पर Canna Lily की, जिसको हम केली कहते हैं। तो ये हमारा छः सात साल पुराना प्लांट है और इसको भी अरेंज हमने किया था किसी के यहाँ एक सकर निकाल कर, और उस एक सकर से Canna Lily के यानी केली के ये प्लांट इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि पूरी मिट्टी में इसकी जड़ें मौजूद हैं, जिससे कि ये Canna Lily ग्रो की जाती है, सीड से भी ग्रो की जाती है। तो अभी मैंने एक महीने पहले इसकी प्रूनिंग की थी। यहाँ पर देखिए ये निकल रहे हैं पॉइंसेटिया, जिसमें ऑरेंज कलर की पत्तियाँ बाद में हो जाती हैं और ये खुद ही से ग्रो होते हैं, इसके सीड्स गिरते हैं और काफ़ी सारे ग्रो हो जाते हैं। फूल तो देते ही हैं, साथ में ग्रीनरी भी ऐड करते हैं। साथ में इतनी ग्रीनरी ये भी देता है, जिसको हम केली या Canna Lily कहते हैं। तो इसकी आप स्टेम्स या वेन्स को देखिए, रेड या मैरूनिश टाइप की हैं, तो इससे ये हम पहचान सकते हैं कि इसमें मैरून कलर का फ्लावर आएगा और आते भी हैं। इसमें रेड कलर के, मैरून कलर के खूब सारे फ्लावर्स आते हैं। और जिस स्टेम पर, जिस ब्रांच पर एक बार फूल खिल जाएंगे तो दोबारा उस पर नहीं आते हैं, वो सीड्स बनने लगते हैं, सूखने लगती है उसकी स्टेम। तो इस तरह से प्रून करके निकालनी पड़ती है, फिर मिट्टी से दूसरे पौधे ग्रो करते हैं, उसमें आते हैं फूल। और ये होते हैं Canna Lily के सीड्स। जर्मिनेशन इससे बहुत लेट होता है, फिर भी इससे ग्रो किए जा सकते हैं। इसको ग्रो करने का सबसे अच्छा तरीका ये सकर्स होते हैं, जो प्लांट के साइड से काफ़ी सारे निकल आते हैं मिट्टी में से, बस इसी को सेपरेट करके आप लगा सकते हैं। और अगर ये सकर्स ना भी निकले हों तो मिट्टी में ये जो रूट्स होती हैं, इसको ट्यूबर बोल सकते हैं, तो इन ट्यूबर से ग्रो किया जाता है। ये प्लांट इतने हार्डी होते हैं कि सालों साल आपके यहाँ चलेंगे और कभी नहीं ख़त्म होंगे। कभी ट्यूबर से, कभी सीड से, आप सकर से ग्रो कर सकते हैं। सिर्फ विंटर्स को छोड़ दीजिए, सर्दियों में इस पर फूल नहीं आते हैं। पौधे सारे ऊपर से तो लगेंगे, सूख गए हैं नीचे से, लेकिन इसमें न्यू सकर्स आ जाते हैं। इस प्लांटर को मैंने आपके साथ काफ़ी बार शेयर किया है, जिसकी वेन्स पत्तियों की येलो होती है, जैसे इसमें है, साइड में मैरून ज़रूर है लेकिन येलो और ग्रीन इसमें शेड्स हैं, तो इसमें ऑरेंज येलो कलर के फूल आते हैं, ये इसकी पहचान है।
तो जब पौधों से ज़्यादा प्लांटर भर जाता है, हमें फर्टिलाइज़र देना होता है, तो हम किसी भी वेस्ट मटेरियल में ऐसे ही मिट्टी उठाकर डाल देते हैं। पानी चाहे आप ज़्यादा दे दीजिए चाहे कम दे दीजिए, गर्मी में दो तीन दिन ना भी मिले तब भी ग्रो करेंगे और आप दो तीन बार भी दे दीजिए तब भी अच्छे से ये ग्रो करते हैं। ये वाटर ड्रॉप देखिए, बूंद पानी की इस लीफ के ऊपर कितनी खूबसूरत लग रही है, मोती की तरह चमक रही है और इसके पत्ते भी बहुत शाइनी लगते हैं, देखकर ही ग्रीनरी फील होती है। यहाँ पर देखिए इस ब्रांच में कभी फूल नहीं आने वाले होते हैं तो ये इसी तरह से हो जाता है, इसीलिए इसको काटने ही पड़ते हैं। न्यू शूट्स आ जाते हैं फिर मिट्टी से। दो साल पहले मैंने बस इसी तरह की सॉइल सैंड कंपोस्ट को भी मिलाकर डाली थी, तब से फर्टिलाइज़र नहीं दिया है, ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है Canna Lily को। तो ड्रेनेज होल बंद करना बहुत ज़रूरी है, पर इस तरह से बंद कीजिए कि पूरी तरह बंद ना हो, पानी निकल जाए। ये ट्यूबर है, आप कहीं ग्रो कर लीजिए, किसी के साथ शेयर कर लीजिए। ये जड़ें हैं, चाहे तो प्लांटर में नीचे की तरफ डाल दीजिए, चाहे हटा दीजिए, कंपोस्टिंग में डाल दीजिए। मिट्टी में थोड़ी सी गोट मैन्योर, काउडंग मैन्योर कुछ भी ऐड कीजिए। और बाकी का ये सकर, इसमें भी दो तीन सकर्स के लिए ट्यूबर बन रहे हैं। तो इस तरह से जब न्यू सकर से हम प्लांट्स बनाते हैं तो इसमें ज़्यादा फ्लावरिंग होती है और जितने भी पुराने हैं उसमें फ्लावरिंग बहुत लेट होती है या नहीं भी होती है, सिर्फ पॉट भरता चला जाता है। तो हर बार आप सकर्स निकालिए, एक्स्ट्रा फेंक दीजिए या शेयर कर लीजिए और अच्छे अच्छे हेल्दी से सकर्स ग्रो कर लीजिए, इसमें अच्छी फ्लावरिंग होगी और पत्ते भी बहुत खूबसूरत लगेंगे। तो बस हमने इसको लगा दिया है, साइड साइड से मिट्टी भर दी है, पानी डालेंगे, एक दो दिन शेड में रखेंगे, फिर धूप में ही। और ये जो न्यू ग्रोथ दिख रही है इसको मिट्टी के अंदर नहीं दबाते हैं, थोड़ा ऊपर ही रहने देते हैं, ये भी नया प्लांट बन जाएगा। तो Canna Lily को propagate करना बहुत आसान है। परचेज़ करेंगे तो ये प्लांट महंगे पड़ेंगे, लेकिन अगर शेयरिंग से कहीं से ले लेंगे तो फिर सालों साल ख़रीदने नहीं पड़ेंगे। रेडी हो गया है हमारा प्लांटर। आप भी इसी तरह ऐड कर लीजिए अपने गार्डन में, फिर फूलों की कभी नहीं कमी होगी। और सबसे लास्ट में डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा पानी। अभी अभी हमने इसको ग्रो किया है तो थोड़ा डाल देते हैं, बाकी तो इसकी मिट्टी गीली ही थी, सुबह मैं दे चुकी थी पानी, इसलिए इसकी मिट्टी गीली थी। तो फ्रेंड्स जाते जाते एक लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये हमारी रिक्वेस्ट है आपसे, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. फिर मिलेंगे नेक्स्ट अच्छे से वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।